Hi, I'm Penelope. Most fairy tales start with a girl and a dream. Mine started with a scandal and a family curse. A curse that gave me the face of a pig. So, a movie starts with a past, where we see a royal family. Their standards are very high. The girl loves a servant. She likes to marry a girl. She likes to marry a girl. She likes to marry a girl. But when she likes to marry a parent, she likes to marry a family. And he says that he's what he likes to do. She doesn't care about her head. But as of you, she also doesn't care about her. She loves her daughter. And her family does not care about her. And its pressure is a form of a woman. She doesn't care about her daughter. She gets tough. She just gets tired. She really tires. She thinks that she doesn't care about her daughter. किया हम इंसान नहीं होते और इसी सुच में एक दिन मुस्य साइट कर लेती है अपनी चाहन ले लेती है क्योंकि वो इस चीज़ को बुला नहीं पा रही थी दूशी तरह को रोयल फैमिली अपनी जिंदगी में खुश थी उन्हें कोई फर्ट नहीं पढ़ रहा था अब उस सिर्फिंट लड़की की मा को ये देखके काफी बुरा लग रहा होता है वो उपनी बेटी की मौत का बदला लेना चाहती थी वो एक वेच होती है जिसको मैचिक करना आता था और वो किसी को भी कर्स दे सकती थी आव उस जाती है उस रोयल कैसल के बाहर और बोलने लगती है कि मैं तुम लोगों को एक कर्स देती हूँ तुम लोगों के फैमिली में जो भी बेटी पैदा होगी वो पिक की तरहां देखेगी उससे कोई शादी नहीं करेगा सब उसको रिचेक्ट करेंगे और इसी तरहां अपनी सिंदगी से तंग आ जाएगी वो तब तक टिक नहीं उपाएगी जब तक कोई उसे एकसेप्टी न कर ले और ऐसा होना बहुत मुश्किल है ये कर्स देगे वो विच दुखी दिल के साथ वहां से चली जाती है अब हम देखते हैं कि टाइम गुसरता जाता है कई साल गुसर जाते हैं उस रोयल फैमली में जिनरेशन वाइस पांच चो बार बेटे ही होते हैं और जाहिर है वो रोयल फैमली इपने बेटों के लिए ब्राइट स्पाहर से ही लाती ही लेकिन अब के बार चुनका बेटा होता है उसके भी शादी हो जाती है और सब लोग ये एक्सपेक्ट कहरे होते हैं कि इनका भी बेटा ही होगा लेकिन उनकी बेटी हो जाती है और वो बिल्कुल वैसे होती है जैसे विच ने कर्स दिया था उसके कान पिक जैसे होते हैं और उसकी नाख भी उसकी माँ ये देखके काफी डर जाती है लेकिन उसका हस्बंड उसे समझाता है कि हम जल्दे कुछ कर लेंगे, वो लोग उसका नाम पिनॉलपी रखते हैं, बच्ची तो प्यारी होती है, लेकिन इस तरह से उसका फेस काफी weird लगता था, वो लोग ये तक try करते हैं, कि हम अपनी बेटी की surgery करवा लें, ताकि इसका ये face ठीक हो सके, लेकिन डॉक्टर्स कह ये बहुत बड़ी headline बन जाती है, कि एक big लड़की पैदा हुई है, सब लोगों को वही कर स्याद आने लगता है, जो कि विच्च ने royal family को दिया होता है, कि आज वो सच हो गया है, एक दिन पिनॉलपी की मदर ने उसे उठाया होता है, तब भी उनके घर में एक reporter चपके से चाता है, वो इन फैक्ट उस बच्ची की कुछ pictures लेना चाता था, ताकि ये news में दे सके और सारे लोग इसे देख सके, जो कि पिनॉलपी की मदर नहीं चाहती थी, वो इस reporter की आंग को इंजर्ट कर देती है, जिससे डर कर वो reporter भाग चाता है, अब पिनॉलपी की मदर सोच म परशाती है, कि हमारे घर में कोई privacy नहीं रही, हर वक्त मीडिया इस चक्कर में होता है, कि किसी तरह से वो घर के अंदर आ जाएं, और मेरी बीटी की इस तरह की pictures लेके viral करें, इसका बहुत दिल्दुपता था, तो वो एक plan बनाती है, और वो plan ये था, कि वो सब को ये शो क में ही रखना शुरू करती है, वो उसे बहुत प्यार करती थी, वो उसे घर में ही बढ़ाते रिखाती, उसे हर चीज सिखाती, बेशक वो बाहर नहीं जाती थी, लेकिन घर में भी उसे हर तरह की facility दी जाती थी, आप वक्त गुसरता जाता है, और पनॉल पर काफी बड़ी करती है, जो वहां पर उसके लिए अच्छे अच्छे प्रपोसल्स भीज़ती है, लेकिन बहुती दुखी बात कि जो भी लड़का उसे देखने आता था, वो उसे डर जाता था, और वहां से भाग जाता था, आज तक किसी भी लड़किन उसे पसंदी नहीं किया, इसी तरह भी एक्रिमेंट पर साइन करते थे, लेकिन इस बात की वज़ा से पिनॉलबी की मदर काफी सैड रहने लगी थी, कि अब उनकी बेटी का क्या होगा, अब एक तीरे को लड़का पिनॉलबी को देखने आता है, लेकिन वो काफी बत्तमीज होता है, ना व एक्रिमेंट पर सा कर लेती है, कि तुम बहकी बहकी बातिंग कर रहे हो, हमारा टाइम बेस नहीं करो, अगली सुब होती ही, जब लड़का बाहर आता है, तो न्यूस बेपर देखता है, जिसमें उसके अगिंस्ट न्यूस चबी होती है, कि ये लड़का फजूल में ही किसी बिग लड़की के पाहर निकालो, जब security उसे बाहर निकालु रही होती है, तो वह कहता है, कि बाहरा पदला सरूर लूँगा, वहां पर एक और reporter होता है, जिसकी एक आंख औवर्ड होती है, क्योंकि उसकी आंख नहीं हुती, इनफिक ये वही reporter लाजिश यसकी आंख पिनॉर्पी की मदर ने था अमीर और पत्तमीज लडगे के साथ मिल जाता है want the उस पिग करेंगे इन छाए उस आंखवाला रिपोटर एक के सीनों चाता है जहां पर लडगे से मिलता है कि मुझे तुम्हारी जूरुद्ध है मुझे काम में तुम्हारी हएल्प चाहिए और इसके मतले में मैं तुम्हें बेबी करूँगा तो मैक्स मान जाता है हम मैक्स को ये सारी सिच्चूशन बताई चाती है कि वहाँ पर लड़के उसे देखने चाते है ताकि कोई तो ऐसा हो जिसकी साथ पिनॉल्पी की मैरेज फिक्स हो सके तुम भी इसी तरह उसके घर के अंदर जाना लेकि पर और बी लड़के हैं चोके उसे देखने आये थे लेकिन जैसे ही पिनॉल्पी वहाँ पर आती है तो सब लड़के भाग चाते हैं सिवाए मैक्स के क्यूंकि वो तो परपसली वहां पर आया था वो क्यों भाग था लेकिन पिनॉल्पी भी काफी सैट होके वहां से चली वो अब अपने रूम में जाती है जहां पर एक मिरर लगा होता है वो तो अपने रूम के बाहर देख सकती थी लेकिन उस मिरर के दूसरी तरफ़ वला इंसान उसके रूम के अंदर नहीं देख सकता था पिनॉल्पी उस मिरर से देखती है कि मैक्स अभी भी नहीं गया वो कि यहाँ पर क्यों हो तो वह कहता है कि आप नहीं चानती में यहाँ पर क्यों आया था तो दूपारा क्यों नहीं जा रहे हो तो मैक्स के डाया क्या है और ये पहला लड़का है जिसको मैं दिखने में बुरी नहीं लगी तो वो मेक्स कहती है कि अच्छा ठीक है कर तुम तुम दुबारा आ जाना उसके बाद मेक्स चला जाता है अब पिनॉल पी की फैमिली और उसकी मज़र काफी खुश होती है कि फाइनली हमारी बेटी किसी लड़के को अच्छी लग गई और वो सब तरके दिन के लिए काफी एक्साइटेड भी होते है दूसरी तरफ मेक्स भी क्योंकि उसने उसकी पिक्चर्स दो लेनी थी अगले दिन मेक्स दुबारा से त्यार होता है और उसी जगाँ जाता है जहां पर मेरर के दुरू उन दोनों में बाते हुई थी वो लोग कुछ बाते करते हैं अब मेक्स उसके लिए म्यूसिक प्ले करता है और वो मेरर के दुरू ही उसके साथ चेस भी खेलता है अब मेक्स उससे मेरर के दूराही बाते करने लगता है वो उससे पूछता है क्या कभी तुम मेरे साथ बाहर चलोगी तो पिनॉल पी उसे कहती है कि नहीं ये तो पॉसिबल नहीं है तो मेक्स कहता है कि अच्छा ठीक है तो अब मैं घर शलता हूँ और फिल दुबारा आउंगा अगले दिन आज आता है मैक्स के कोट में अभी भी वो कैमरा होता है आज की दिन वो पिनोल पे के लिए प्यानो प्ले करने लगता है वो जान की प्यानो खल बजाने लगता है तो अब की बार पिनोल पे उसके सामने आ जाती है और उसे सिखाती ह है यहां पर मैक्स पैनॉल पे की शिकल ठीक से पहली बार देखता है शुरू में तो वह भी काफी डर जाता है काफी कंफ्यूस होता है कि इनसान है या पिक जब उसके नौस को हाथ लगाने के लिए प्रहाथ उठाता है तो उसके कोड में चुपे कैमरा से पिक्चर क्लिक हो पिनॉल पी कोई बात काफी बुरी लगती है उसे यह लगता है कि शायद इसने में नोस को देखके ऐसे कहा और इसे रिक्रेट हो रहा है कि यहां पर क्यों आया पिनॉल पी वहां से चली जाती है मैक्स को यह काफी बुरा लगता है वो चाहता था कि वो पिनॉल पी को क्लि तो जब मेश जा रहा हो था है थो के मैं दरों से रोपने जा दी मैं जब वो देख टी है कि मैक्स को रिक्षर से क्लिक करने आया हो खाब है मेस भूलाता है और घुर सरा फेंभी पारिउ gider मुझे घलत समझ रही हो एक बार मुझे बात तो करके देखो तो पिनॉल पी कहती है कि अच्छा अगर तुम सच बोर रहे हो तो क्या तुम उसे शादी करोगे क्योंकि आज तक चो भी आया मुझे डर कर भाब गया तो मैक्स आग से चुप हो जाता है और कहता है कि शादी हो तो मैं नहीं कर सकता क्योंकि मैं इसके लिए रेडी ही नहीं हूं तो पिनॉल पी कहती है कि कोई बात नहीं इसमें तुम्हारी घलती नहीं है मैं जानती हूं पर इसे के साथ ही मैक्स वहां से चला जाता है पिनॉल पी काफी सैट हो जाती है और रोने लगती है कि शायद मे को कवर कर लेती है और बाहर निकल जाती है बाहर जाती है उसे सब कुछ बहुत अच्छा लगने लगता है क्यूंकि यह सब उसने पहली बार दिखा था इस तरफ अकर पिनॉलपी खुश होती है तो दूसरी तरफ उसकी मदर काफी वरिड हो रही होती है कि उनकी बेटी कहां पिनॉलपी उने कॉल करके कहती है कि अब मैं कैसर में नहीं आऊंगी मैंने इतने साल अंदर गुसार लिया अब मुझे बाहिर रहना है और मैं यहां बर खुश हूँ वो एक होटेल में रहने लगती है दूसरी तरफ हम मैक्स को भी काफी उदास देख रहे होते हैं क्यूं क्योंकि उसमीर लड़के ने उसे अब वलियेश में देखा होता है लेकिन जब स्केश त्यार होता है तो बहुत ज्यादा अजीब और खौफनाग होता है अब यह पिक्चर यानि स्केश निउस्पेपर में दे दिया जाता है उसकी मिसिंग रिपोर्ट के साथ और साथ रि जाकर अपनी क्लिक करवाधी है वह यह पिक्चर उसे कांख वाले रिपोर्टर को देदेती है जब रिपोर्टर नहीं है उसका नाग ही बड़ा है जिस तरह का स्केश जो समील लड़के ने त्यार करवाया वो तो बहुत घौफनाफ था लोग पिक्चर मैक्स को भी दिखा प्यानों बचाया करता था और उसे याद किया करता था दोशी तरफ पिनौल पी अपनी इस सिंद्धकी को काफी नड़की मिलती है वो उसे बाते करने लगती है उन दोना में काफी अच्छी दोस्ती हो चाती है पिनौल पी ने अभी तक अपना फ्यस कवर ही रखा हुआ था अब ये दोनों फ्रेंड्स खूमने भी चाती एक साथ वाग बिगर्टी लेकिन अभी तक उसकी फ्रेंड को डाउट नहीं हुआ था कि वही बिग गर्ड है उसकी पीचे जाने झाने लेकिन उसकी पीस्टी जाने लेकिन उसके प्रिक जाने है और वहां पर पिनोर्बी की मदर भी आ जाती है जो कि उसे वापिस घर ले आती हैं लेकिन जब पिनोर्बी की आंग खुलती है तो उसे बहुत सारे फ्लेशिस उतने मूँ पर पढ़ते हुए फील होते हैं जब उटकी बैठती है और विंडो से कपड़ा हटाती है तो उसे पता चलता है कि बाहर तो मीडिया वाले हैं और बहुत सारे लोग उसके बारे में जान चुके हैं अब रिपोर्टर्स उसे कुष्णिंग करने लगते हैं तो वो सब कुछ बताने लगती है तो बाहर के लोग भी इतनी में बुरी नहीं है वो तो फ्रेंडली भी है और हम यहीं समझते थे कि रूट है बहुत बित्तमीज होगी और किलर भी होगी अब पिनॉल्पी की मदर को भी इस पास से कोई इशू नहीं था बलके वलों खुश दे कि मीडिया और बाकी के लोगो उने पसंद कर र को बुरा स्केच बनवाया था जब लोग उसे पूछते हैं कि आपने ऐसा क्यूं किया तो कहता है क्यूंके तब मैं काफे डर गया था अब क्यूंके वह बहुत फेमस हो चुकी थी तो समय लड़के के फादर उसे कहते हैं कि बेटा तुम्हें अब शादी हो इसी लड़की कर सकता हूं लेकिन बाद में उसे पने फादर की प्रेशर में आके शादी के लिए हां करना ही पड़ता है पिर हम देखते हैं कि पिनॉल विपार में होती है और तब ही वहां पर मैक्स आता है जो कि उसे कहता है कि एक पर मेरी बात तो सुन लो तुम्हें करना चाहता हूं जिस पर उसकी मदर काफे खुश होती है कि फाइनली पिनॉल पी को कोई पसंद कर गया उन्हें क्या पता था कि पिनॉल पी को अब सारी दुनिया पसंद करने वाली थी वह अपनी बेटी को मनाती है लेकिन पिनॉल पी कहती है कि पहले इसी नहीं हमारे लेकर तर चाना पिनॉल पी को समझाने आया था कि यह अमेल लड़का बहुत मतलबी है और सिर्फ तुमसे मतलब के लिए शादी की जा रही है लेकिन उससे पहले ही वही अमेल लड़का उसके सामने आ जाता है और कहता है कि नहीं मैं तो पिनॉल पी से प्यार करता हूं लेकिन मैंसर नहीं कि उसका स्टैंडर्ड ब्यूटी हो, वो एक आंखवाला रिपोर्टर वहां पर आता है, वो मैक्स से कहता है कि मैं चानता हूं, तुम पिनॉल्पी से सचा प्यार करते हो, जबकि वो मैं लड़का असन नहीं करता, तो मैक्स कहता है चाने दो यार, वो कौ पिनॉल्पी की मदर से मिलता है, और उनका बताता है कि एक लड़का है, जो कि आपकी बेटी से सचा प्यार करता है, और वो उस दिन शादी करने से इसलिए मना कर रहा था, कि हो सकता है कि ये वन साइडिड लव कर्स को तोड़ने के लिए काफी ना हो, लेकिन पिनॉल्पी पिनॉल्पी ने भी वेडिंग ड्रेस पहन लिया होता है, लेकिन वो इवन्ट शुरू होने से पहले ही वहाँ से भाग जाती है, वो कहती है कि नहीं, मैं ऐसे किसी से शादी नहीं कर सकती, जिससे मैं प्यार ही ना करती हूँ, उसने पहले मुझे मुझे रिचेक्ट किया और मैं जानती हूँ कि उसका कोई मतलब होगा, मैं अकेले लाइफ को सार लूगी और मुझे किसी पर डिपेंड़न नहीं होना, मैं जैसी भी हूँ, मैं खुद को पसंद हूँ, ये मेरी कमी नहीं है, बलकि यही तो चीज़ है जिससे मैं यूनीक हूँ, इसे के साथ वो ब एकसेप्ट नहीं करेगा, वो ठीक नहीं होगी, और पिर चाहिए वो खुद ही हो, जो खुद को एकसेप्ट कर ले, कर्स खतम होने की वज़ा से पिनॉल भी अब एक नॉर्मल इनसान बन चुकी थी, और वो और भी स्यादा खुबसूरत दिखती थी, और हमें पता चलता है कि उस घर में जो पटलर होता है, वो इंफेक्ट बिच्छी थी, जो कि 25 साल से वहीं पर रह रही थी, और सब कुछ अबसर्फ कर रही थी, और हम देखती है कि पिनॉल भी एक स्कूल में चॉप करने लगती है, वहां पे बच्छों को बहुत अच्छे से बढ़ाती है, तब कि बिलकुल पिनॉल भी की शकल से मिलता जुलता था, जो कि उसकी पहले शकल होती थी, यानि सब बचे पिनॉल भी के पहले रुप को भी पसंद करते थे, और अब भी पिनॉल भी एक मास्क पहन लेती है, और मैक से मिलने जाती है, मैक से जाकर बाते करने लगती है, और तेंक्यू मुझसे पैयार करने के लिए जब किसी ने मुझसे पैयार नहीं किया और इसी